Hello दोस्तों, welcome back to the channel once again and good morning from Danang. आज का दिन बहुत एक्साइटेड होने वाला है मेरे लिए, क्योंकि आज मैं जाने वाला हूँ उस जगह पे जहाँ के लिए मैंने ये vietnam की ट्रिप पूरी की पूरी प्लान की थी। ये जगह मेरे लिए एक ड्रीम जैसी थी, इस जगह को विजिट करना। तो आज मैं उस जगह जाऊँगा और आपको भी लेके जाऊँगा। अभी सुबह के 7 बज रहे हैं, मैं बाहर जा रहा हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए। मेरे पास 1 घंटा है तकरीबन। पे मेरे 8, 8:15 बजे, 8 से 8:15 के बीच में मुझे होम स्टे पे मेरा पिकअप है। तो मेरे को पिक करके मैंने क्या करा था, होम स्टे से ही अपना टूर बुक किया था। ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। हेलो दोस्तों, तो अभी मैं आ गया था एक कॉफ़ी शॉप पे जो मेरे हॉस्टल के मतलब गली के बिल्कुल बाहर ही है। यहाँ पे मैंने अपने लिए ऑर्डर कर दिया एक black coffee with tender milk, और ये मुझे पड़ रही है 15,000 डोंग में। 15,000 डोंग indian करेंसी में कितने होते हैं आप कन्वर्ट कर लेना, नहीं तो मैं स्क्रीन पे कहीं डाल दूंगा। ये देखिए, ये है ब्लैक कॉफ़ी और ये है साथ में दिया मेरे को टेंडर मिल्क, मतलब मिल्क है ये कॉफ़ी में मिक्स करके आप पी सकते हैं। खाली ब्लैक कॉफ़ी पीनी है तो ब्लैक कॉफ़ी पी लीजिए। तो चलिए पीते हैं और आपको टेस्ट करके बताते हैं, और फिर ले चलते हैं आपको नए सफ़र की तरफ। टेस्ट करता हूँ, बताता हूँ आपको। बहुत स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी है, मतलब बहुत ज़्यादा। वो तो शुक्र है मैंने मिल्क ले लिया साथ में, अगर मैं खाली ब्लैक कॉफ़ी के साथ जाता तो मेरे लिए सुबह सुबह बहुत परेशानी होने वाली थी, क्योंकि मैं पी तो लेता हूँ लेकिन दिन में या शाम के टाइम मेरे को सही लगती है ब्लैक कॉफ़ी, लेकिन मॉर्निंग शुरू करने के लिए तो भाई मिल्क वाली या तो टी या कॉफ़ी ही चाहिए होती है। तो चलिए मैं पीता हूँ आपको और फिर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों ब्रेकफास्ट मैं कर चुका हूँ, कॉफ़ी मैंने आपको दिखा दी थी। उसके बाद ब्रेकफास्ट में मैंने वही जो यहाँ पे मिलता है एक bun with egg with and with vegetables वो लिया था, वो मुझे पड़ा 17,000 का। तो 15,000 की कॉफ़ी, 17,000 का बन, दोनों मिला के टोटल 32,000 में, मतलब 32,000 वियतनामी डोंग में मेरा ब्रेकफास्ट हो चुका है। और इसको अगर आप indian करेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो 100 रुपये के आसपास बैठता है। तो 100 रुपये में मेरा बढ़िया ब्रेकफास्ट हो गया है।
हेलो दोस्तों, तो 30 मिनट के ड्राइव के बाद अभी हम पहुंच गए हैं the sun world Ba Na Hill के लिए। और अब यहाँ पे अभी 10 मिनट का हमें ब्रेक मिला है वॉशरूम वगैरह, रेस्ट रूम वगैरह जाने के लिए, फ्रेश होने के लिए। और जो हमारी टूर लीडर है वो हमारे लिए टिकट्स वगैरह परचेज करने गई हैं। तो यहाँ पर एक प्लेस पे ही हम लोग वापस मिलने वाले हैं और जब वो वापस आती है तो हमें हमारी टिकट्स प्रोवाइड कर देंगी, जिसे लेके हम लोग अंदर sun world में एंट्री कर सकते हैं। तो चलिए लेके चलते हैं आपको अमेजिंग टूर पे vietnam danang का बाना हिल, और आगे आपको दिखेगा गोल्डन ब्रिज। जी हाँ, इस गोल्डन ब्रिज के लिए ही मैं यहाँ पर स्पेशली आया था vietnam में, ये देखने के लिए। तो अभी हम एंट्री करने जा रहे हैं sun world में बाना हिल्स के लिए। हमारी टूर गाइड आगे फ्लैग लेके घूम रही है, हमें बस इनको फॉलो करना है। यहाँ पे अब हमारी टिकट चेक होगी। जो हमारे टूर गाइड थे उन्होंने हमारी टिकट लेके हमें मुझे व्हाट्सएप पे सेंड कर दी थी। तो अब ये लाइन में लगा हूँ, टिकट चेक होगी, उसके बाद अंदर sun world में एंट्री हो जाएगी। फिर उन्हीं को टूर गाइड को फॉलो करेंगे, देखेंगे कहाँ ले जाते हैं, पहले क्या देखना है। तो फ्रेंड्स अभी हम बैठ गए हैं केबल कार में, और केबल कार कल चल चुकी है। ये लेके चलते हैं आपको एक अमेजिंग राइड पे बाना हिल गोल्डन ब्रिज की तरफ। आपको फ्रंट कैमरे से सब कुछ दिखाता हूँ। rope way से हम पहुँच गए हैं ऊपर बाना हिल पे गोल्डन ब्रिज के पास। अभी चलते हैं आपको गोल्डन ब्रिज दिखाते हैं।
दोस्तों ये है danang का गोल्डन ब्रिज। ऊपर से नज़ारा बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। पीछे मेरे ये hand bridge दो दिख रहा है आपको, और आपको मैं पीछे danang सिटी का व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए नीचे बहुत खूबसूरत नज़ारा है, भीड़ बहुत है। भाई एक बंदे का सीन हो गया, बंदा फ़ोटो खींच रहा था, गोल्डन ब्रिज से मोबाइल नीचे गिर गया उसका। दिखाऊँ आपको, ये इस बंदे के साथ हुआ है तो दिख रहा है। गोल्डन ब्रिज हमने घूम लिया है, अभी हम जा रहे हैं flower garnden की ओर। तो चलिए आपको ले चलता हूँ flower garden. इधर घूमना वर्थवाइल है। आप आएंगे तो आपने जितना पे किया है यहाँ पे, आपको चुभेगा नहीं कि आपने काफ़ी इतना ज़्यादा पे करने, यहाँ की फ़ीस इतनी ज़्यादा है, क्योंकि काफ़ी अच्छी जगह है, काफ़ी खूबसूरत जगह है। और एक नहीं काफ़ी सारे प्लेसेस हैं मल्टीपल, आप सारे घूम सकते हैं उसमें। तो दोस्तों काफ़ी खूबसूरत जगह है ये flower garnden है जहाँ पर मैं आया हूँ, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप danang सिटी का व्यू देखिए कितना खूबसूरत आ रहा है, मतलब अमेजिंग जगह है। अभी मैं जा रहा हूँ लिंग युंग पगोडा की तरफ, दिखाता हूँ आपको।
तो अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट आते हैं, मतलब किसी टूर गाइड के थ्रू नहीं, खुद सेल्फ किसी भी तरीके से अरेंजमेंट करके आते हैं और आप यहाँ आके टिकट लेते हैं सिर्फ अपने घूमने की, आप उसमें फूड वगैरह नहीं लेते, तो ऐसा नहीं है आपको अंदर फूड वगैरह की परेशानी होगी। यहाँ पे फूड रेस्टोरेंट काफ़ी सारे हैं, तो आप वहाँ पे खाना वगैरह कर सकते हैं अपना। तो रेस्टोरेंट्स हैं, कैफ़ेज़ वगैरह ऊपर भी बने हुए हैं, तो आप वहाँ आकर पे करके भी अपना खाना पीना कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने फूड कॉम्बो नहीं लिया तो आप कुछ खा भी नहीं सकते। तो अपने अपने हिसाब से, अपनी अपनी फैसिलिटीज़ के हिसाब से जैसा आपका बजट है उतना खर्च कीजिए और उस हिसाब से अपना खाना पीना कीजिए। एक बार आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कैफ़े जो है थोड़ा सा, और ये सिर्फ एक कैफ़े दिखा रहा हूँ, अभी और भी है इधर उधर आसपास में। तो मैं अभी एक के सामने बैठा हुआ था, थोड़ा सा रिलैक्स कर रहा था, तो वो थोड़ा आपको दिखा देता हूँ। वाइन सेलर, आप यहाँ पे आते हैं, अंदर घूमिए, उसके बाद अगर आपको कोई वाइन टेस्ट करनी है तो यहाँ पे वाइन टेस्ट कर सकते हैं और साथ में खाने के लिए चीज़ भी मिल जाएगी आपको। अभी हम एक और rope way लेके थोड़ा और ऊपर आ गए हैं, यहाँ पे हमें कैस्टल वगैरह देखने को मिलेगी, तो चलो आपको वो भी दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी हमारे टूर गाइड ने हमें रेस्टोरेंट में पहुँचा दिया था, यहाँ पे एंट्री करा दिया है। और यहाँ पे हम अपना लंच करेंगे, उसके बाद आगे घूमने के लिए निकलेंगे, मतलब और दूसरी जो राइड्स वगैरह है वो एंजॉय करने के लिए। लंच में यहाँ पे आपको नॉन वेजिटेरियन के लिए तो भरमार है, मतलब आप कुछ भी खाइए सब कुछ मिलेगा आपको। लेकिन वेजिटेरियन के लिए यहाँ थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। उसके लिए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आप यहाँ के स्टाफ से बात कीजिए, उनसे कहिए हमें indian फूड चाहिए। अब indian में भी चाहे वेज हो या नॉन वेज हो, आप बस उनसे बात करिए indian फूड चाहिए, तो वो आपको एक थर्ड फ्लोर पे लेके जाएंगे। मेरे साथ फैमिली थी, indian फैमिली, तो उनको जो वो वेजिटेरियन थे, अब उनको प्रॉब्लम हो रही है कि यहाँ पे कुछ भी खा रहे हैं तो उनको अजीब लग रहा है वेजिटेरियन में भी। तो उन्होंने क्या करा, उस स्टाफ से बात करी है, तो स्टाफ से बात करने पे उन्होंने बताया कि उनको स्पेशली वो थर्ड फ्लोर पे लेके गए कि इंडियंस के लिए वहाँ पर भी indian फूड है। तो मेरा तो यहाँ पे हो गया, मतलब मेरे को तो, मैं नॉन वेजिटेरियन हूँ तो मैं यहाँ पे खा सकता हूँ, तो मैं तो यहीं खा रहा हूँ। वो लोग थर्ड फ्लोर पे गए हैं। तो अगर आप यहाँ पे आते हैं और परेशान होते हैं वेजिटेरियन है खाने के लिए, तो स्टाफ से बात कीजिए, वो आपकी हेल्प करेंगे और आपको indian फूड की तरफ मूव कर देंगे। आप वहाँ जाके अपना लंच एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए मैं भी अपना लंच एंजॉय करता हूँ, उसके बाद मिलते हैं आपसे। लंच करने के बाद मैं ग्राउंड फ्लोर पे आ गया हूँ और यहाँ पे मैं वेट कर रहा हूँ लूना कैस्टल जाने के लिए। और यहाँ पे कोई ट्रेन आती है जो हमें लूना कैस्टल तक लेके जाएगी। तो चलिए आती है, वेट कर रहा हूँ। जैसे ही लूना कैस्टल आती है और ट्रेन आती है उसमें बैठते हैं और आपको लेके चलते हैं लूना कैस्टल। ये ट्रेन आ गई, इसी में बैठ के हम जाएंगे लूना कैस्टल। छोटी सी ट्रेन है और इसमें बैठ गया हूँ जाने के लिए Luna castle. Luna castle ride लेने लायक है, मतलब बहुत बढ़िया थी, मज़ा आ गया, इतनी बढ़िया मतलब देख के चीज़। अगर यहाँ पे आते हैं ना, वैसे टिकट में इंक्लूडेड ही है ये चीज़, तो टाइम है, टाइम निकाल के इस जगह ज़रूर आइए, ये राइड ज़रूर लीजिए, बहुत अमेजिंग होने वाली है, बहुत अच्छी लगेगी आपको। आ गया वर्ल्ड की बहुत फेमस चीज़ है जो आपको 3D view से दिखाते हैं, जहाँ पे बारिश वारिश सब आपके ऊपर पड़ेगी। 3D क्या 7D view बोलते हैं उसको, मतलब मज़ा आ गया, इतना बढ़िया था। तो चलिए अब आपको लेकर चलता हूँ fantasy park यहाँ के। fantasy park के अंदर आप आकर यहाँ पे काफ़ी सारी गेम्स है जो आप एंजॉय कर सकते हैं। 90% गेम्स आपको फ्री मिलेंगी, मतलब आपकी टिकट के अंदर इंक्लूड होती हैं, कुछ के लिए आपको पे करना पड़ता है। तो पता कर लीजिए कौन सी फ्री है, उसको एंजॉय कीजिए, और अगर पे करके भी कुछ करना है तो वो भी कर लीजिए। पीछे जो आप देख रहे हैं वैक्स म्यूजियम है, अगर आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ घूमना है, तो यहाँ की अलग से 1 लाख डोंग की टिकट पड़ेगी आपको, वो आप लीजिए और आप अंदर जा सकते हैं।
काफ़ी बड़ा पार्क है, मतलब ये fantasy park जो है, ये जो fantasy park है काफ़ी बड़ा है। ऊपर मतलब 3-4 लेवल है इसके, मतलब first floor, second floor, third floor, ground floor नीचे भी है अभी। काफ़ी अच्छी अच्छी राइड्स है, काफ़ी सारी राइड्स हैं, आप घूम सकते हैं आराम से, यहाँ पे मज़े कर सकते हैं आके। आपको इस तरीके से चेयर्स मिल जाएंगी जिस पे बैठ के आप अपनी लेग की मसाज कर सकते हैं। इनमें शायद कॉइन्स डालने पड़ते हैं। यहाँ टिकट्स वगैरह प्राइजिंग वगैरह कुछ होती है। यहाँ ये प्राइजिंग लिखी हुई है, ये देख लीजिए। तो इनमें नोट डालिए और अपनी पैरों की मसाज कर लीजिए। यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ सेल्फ ड्रिवन रोलर कोस्टर। यहाँ पहुँचा हूँ तो थोड़ा लेट हो गया क्योंकि नीचे लाइन बहुत लंबी लगी हुई है और मुझे 3:30 बजे वापस अपने टूर गाइड को रिपोर्ट करना है वापसी के लिए। और अभी तकरीबन 2:30 बज चुके हैं और यहाँ पे भीड़ इतनी है कि मतलब पौने घंटे से पहले, 1 घंटे से पहले नंबर नहीं आने वाला। तो मैं आपको थोड़ी सी पहले भीड़ दिखा देता हूँ लाइन में कितनी है, और इसके बाद आपको नज़ारा दिखाता हूँ रोलर कोस्टर कैसे बंदे मैनुअली इसको ड्राइव कर रहे हैं। तो दोस्तों ये था ba na hills, golden bridge और उसके आसपास की सारी अट्रैक्शंस जो मैंने आपको दिखा दी हैं। अब मैं यहाँ से हम वापस जाने वाले हैं, 3:30 का टाइम हो रहा है, 3:30 का हमारा वापसी का टाइम था। तो बस हम एक जगह इकट्ठा होना शुरू हो गए हैं और अब यहाँ से rope way लेके वापस नीचे जाएंगे और फिर वहीं वही बस में बैठ के अपने होटल। तो चलिए ये वीडियो मैं यहीं एंड करता हूँ, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसी लग रही है। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपका है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
मेरी लेटेस्ट अपडेट के लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बाय।